Hello everyone, welcome back to my channel. Bloodline का नेक्स्ट एपिसोड लेकर आई हूँ। प्लीज़ प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करना, लाइक करना और कमेंट करके बताना ये FF कैसा लग रहा है आप सबको। Thank you so much परसों मुझे इतने सारे कमेंट करने के लिए and I am really sorry कि मैं कल वीडियो अपलोड नहीं कर पाई। तो चलिए शुरू करते हैं आज का एपिसोड। पिछले एपिसोड में हमें हमारे दोनों मेन लीड को दिखाया गया था, वो दोनों मिल चुके थे एक दूसरे से, जहाँ पर हमारे फर्स्ट मेन लीड मतलब लान wangji, जिससे ये मीट कभी भी भूल नहीं सकता, वो कभी भी उसके दिमाग से जा नहीं सकता, ऐसा कुछ उसके साथ हो गया था। और वहीं पर विंग हमारे सेकंड मेन लीड को कुछ याद ही नहीं था। तो चलिए आगे देखते हैं कि क्या होता है। सुबह का वक्त है, लैंड कॉरपोरेशन, जहां पर लान wangji एक मीटिंग खत्म करके अपने केबिन में आके बैठे थे। वो अपना काम तो कर रहे थे, लेकिन उनके दिमाग में बहुत कुछ चल रहा था, बहुत कुछ। लान wangji सोच रहा था, क्या हुआ होगा, वो ओमेगा क्या वो चला गया है अपने घर, उसे जाना चाहिए। और वैसे भी एक ओमेगा को ऐसे जगह पर काम करने का क्या ही जरूरत है, वो ओमेगा अपने सेफ्टी के बारे में क्यों नहीं सोचता। ओमेगास को कभी भी बाहर में काम नहीं करना चाहिए। तभी wangji ने नॉक सुना। wangji कहता है, कम इन। शुयंग अंदर आया। उसके हाथ में एक ट्रे था, उसके ऊपर सैंडविच और कॉफ़ी रखा हुआ था। शुयंग उस ट्रे को wangji के सामने रखता है और कहता है, सर आपका ब्रेकफास्ट। ये कहते हुए शुयंग पीछे हट गया था। wangji ने सैंडविच की तरफ देखा। उसने कॉफ़ी को उठाया और कॉफ़ी का एक सिप लिया। उसके पसंद के अकॉर्डिंग ही बनाया गया है। वो ब्लैक कॉफ़ी पीता है जिसमें बिल्कुल भी शुगर ऐड नहीं किया जाता है। उसे ऐसे ही कॉफ़ी अच्छा लगता है। तो wangji अपना कॉफ़ी इंजॉय कर रहा था। शुयंग वहां से चला गया था। शुयंग अपने डेस्क पे जाता है और सोचने लगता है, आज उसका बॉस किसी ख्याल में खोया हुआ है। शुयंग ने फर्स्ट टाइम अपने बॉस को देखा कि उसका बॉस किसी ख्यालों में खोया हुआ है, कुछ चीज़ वो सोच रहा है। wangji कभी भी किसी चीज़ के लिए सोचता नहीं है, वो बस कर देता है। उसे जब जैसा लगता है वो तब वैसा ही करता है, बिना ये सोचे कि आगे जाके उसका अंजाम क्या होगा। ऐसा बहुत बार हो चुका है कि आगे जाके wangji के लिए ट्रबल क्रिएट हुआ है, लेकिन wangji एक पक्का खिलाड़ी है तो उसे अच्छे से पता है कि कैसे चीज़ों को हैंडल किया जाता है। वो कुछ पेपर्स को चेक कर रहा था और साथ में अपना सैंडविच खा रहा था। उसने बस दो ही बाइट लिया था, उसके दिमाग में ना अचानक से कहाँ से कल रात की इमेजेस आने लग गए थे।
कल रात जो कुछ भी हुआ था और सबसे इम्पोर्टेंट उसके माउथ में जो सैंडविच का टुकड़ा है ना, उससे सैंडविच का टुकड़ा लग नहीं रहा था, वही राइस का उसे याद आ रहा था wangji को, जो कल रात किस करने के दौरान उसके माउथ के अंदर आ गया था। ऐसा नहीं है कि wangji को बहुत ही डिस्कस्टिंग फील हो रहा था, बिल्कुल भी नहीं, उसे ऐसा कुछ फीलिंग नहीं आ रहा था, लेकिन उसे अजीब सा ही फील हो रहा था। उसके सामने बस वो ओमेगा ही दिख रहा था। wangji उस सैंडविच को रख देता है और अपने आप को एकदम चेयर पे ना लीन कर देता है और कहता है, लान wangji, एक ओमेगा के फालतू कारनामे तुम्हें याद करने की जरूरत नहीं है। तुम्हारे पास इतने फालतू के वक्त नहीं है, तो अपना फोकस अपने काम पर वापस लाओ। wangji खुद को ही जैसे डांट रहा था और उस ओमेगा के ख्यालों को, उस ओमेगा के इमेजेस को अपने दिमाग से हटाने की कोशिश कर रहा था। wangji ने शुयांग को बुलाया और ये सब हटाने के लिए कहा, मतलब कॉफ़ी और सैंडविच। शुयांग ने देखा wangji ने सैंडविच का भी आधा रख दिया है और कॉफ़ी भी आधा है, बट उसने कुछ कहा नहीं। उसे डर लगता है wangji के सामने कुछ भी कहने से, चाहे वो wangji के भलाई के लिए ही क्यों ना हो। शुयांग उस कॉफ़ी और सैंडविच को लेता है और बाहर जाने लगता है। तभी ऑफिस का दरवाज़ा खुल जाता है। शुयांग डर गया था, इतना हिम्मत किसमें आ गया जो बिना नॉक किए दरवाज़ा खोल दिया। फिर शुयांग ने कहा, प्रेसिडेंट। शुयांग जल्दी से बो करता है। वहां पर अंकल थे, अंकल कुरान। अंकल कुरान ने नोट किया और बोला, बाहर निकलो। शुयांग जल्दी से बाहर निकल गया और दरवाज़ा भी बंद कर दिया। बाहर जितने भी सेक्रेटरी थे ना, वो सभी शुयांग का आने का इंतजार कर रहे थे। शुयांग जैसे ही बाहर आया, वो सब एक एक करके पूछने लगे थे कि क्या हुआ, प्रेसिडेंट क्यों आए, वो तो कभी ऐसे आते नहीं, वो बहुत कम आते हैं, वो भी स्पेशल ओकेशंस में, तो वो आज ऐसे कैसे आ गए, क्या आज कुछ बड़ा होने वाला है या फिर हुआ है। शुयांग उनकी तरफ एक ग्लेयर देता है और कहता है, शांत रहो तुम सब, अपने अपने काम को प्यार करते भी हो, हाँ अपना काम करो, अपने काम से ज्यादा किसी और चीज पर ध्यान मत दो, इस ऑफिस में गॉसिप करना मना है। यह कहते हुए शुयांग अपने डेस्क पर चला गया था। सच कहा जाए तो शुयांग भी उतना ही क्यूरियस है जितना ये सेक्रेटरी लोग हैं, बट वो कुछ नहीं कर सकता। wangji अगर कुछ बताए तो ही शुयांग को पता चलेगा, अगर नहीं बताया तो शुयांग को नहीं पता चलेगा कि क्यों आए हैं प्रेसिडेंट यहाँ पर। दूसरी तरफ wangji का केबिन दिखाया जाता है, जहाँ का माहौल बहुत ही खराब था, मौसम यहाँ पर बिगड़ चुका था। अंकल कुरान और wangji आमने सामने बैठे हुए थे। अंकल कुरान कहते हैं, wangji आज तुम्हारा काम मैं कर देता हूँ, तुम्हें मेरे एक काम से बाहर जाना पड़ेगा। wangji जिसका आइस एकदम स्टिफ था, वो एकदम बिना किसी इमोशंस के, बिना किसी रिएक्शन के, बिना किसी एक्सप्रेशन के बैठा हुआ था अपने अंकल के सामने। उसका ऑरा भी बहुत ज़्यादा खतरनाक हो गया था। उसे पता है कि अंकल क्या करने वाले हैं। wangji, अंकल के कुछ कहने से पहले ही कहा, मैं किसी ब्लाइंड डेट पर नहीं जाने वाला हूँ। अंकल कहते हैं, ये ब्लाइंड डेट नहीं है। wangji अपने अंकल की तरफ़ देख रहा था। अंकल कुरान जो झूठ नहीं बोल सकते हैं, इसलिए उन्होंने कहा, ठीक है, यह ब्लाइंड डेट ही है, तुम्हें जाना होगा, मैंने वादा किया है, जाओ और मिलो मिस्टर ली के इकलौती डॉटर ली श्यून। वह अच्छी लड़की है, वो एक ओमेगा है और उसके कनेक्शंस भी बहुत अच्छे हैं, सुंदर भी है, मैंने उसका फोटो देखा है, उसके बारे में पता भी लगाया है, उसका कैरेक्टर भी अच्छा है, तो जाओ और मिलो उससे। wangji अपने अंकल की तरफ बस देख रहा था। अंकल कुरान कहते हैं, तुम्हें तो पता है हम लैंस कितने पक्के होते हैं अपने वादे के। मैंने उनसे वादा किया है कि तुम जाओगे ब्लाइंड डेट पर, तो तुम जाने वाले हो, जाओ, मैं तुम्हारा काम संभाल लूंगा। wangji मजबूर था। उसने एक गहरा शाय किया, अपना ब्लेजर उठाया और कैबिन से बाहर निकल गया। श्रेयांग जो wangji के पीछे पीछे आ रहा था, wangji ने कहा, रुको, तुम्हें आने की जरूरत नहीं है, अंकल के साथ रहो, उन्हें काम समझाओ, वो आज देखेंगे ऑफिस का काम। ये कहते हुए wangji निकल गया था। श्रेयांग को अपना सर कहीं पर पटकने का मन कर रहा था। ये लान wangji ये बहुत खतरनाक है, लेकिन प्रेसिडेंट वो तो लान wangji से भी ज्यादा खतरनाक है। उनके साथ काम करना मतलब मौत को गले लगाना है। अगर एक, एक छोटा सा भी मिस्टेक हो गया ना, जो छोटे-छोटे मिस्टेक लान wangji के नज़रों से चूक हो जाता है, वो भी प्रेसिडेंट के नज़रों से नहीं चूक होता। प्रेसिडेंट उनके लिए भी क्लास लगा देते हैं। श्रेयांग यही सब कुछ सोच रहा था, तभी प्रेसिडेंट लैंड ने मतलब अंकल ने बुला लिया था श्रेयांग को काम के लिए। wangji वहां पर पहुंच जाता है जहां पर डेट अरेंज किया गया था। उसे पता है उसे क्या करना है। ऐसे हजारों डेट उसने हैंडल किया है जो अंकल ने उसके लिए अरेंज किया था। इस बार जब wangji लोकेशन पे पहुंचता है तो वो हैरान हो गया था, ये तो एक डेटिंग कैफे है। wangji को इतना इरिटेटिंग फील हो रहा था ना इस कैफे को देखकर, क्योंकि ये बहुत ही अजीब तरीके से सजाया गया था। डेटिंग कैफे कैसे होते हैं, मतलब, अ, सब कुछ लवी डवी टाइप का सजाया हुआ होता है ना, तो ये बहुत ही लग्जरियस है, बट डेटिंग कैफे है। wangji जैसे ही कैफे के अंदर गया, कैफे का मैनेजर तुरंत wangji के पास आया। कैफे का मैनेजर wangji को बो करते हुए कहते हैं, मिस्टर लैन आपका स्वागत है, चलिए मैं आपको आपके प्राइवेट लाउंज तक लेकर जाता हूँ जिसे आज आपके लिए बुक किया गया था। यह कहते हुए वहां पर लेकर जाने लगता है। wangji उस मैनेजर के पीछे पीछे ही चल रहा था।
वो मैनेजर wangji को एक प्राइवेट लाउंज में लेकर गया जो बहुत ही क्यूट तरीके से सजा हुआ था। मतलब पिंक फ्लावर्स थे, टेडी बेयर्स था, एकदम लवी डबी डेटिंग कपल जो जो चीज़ें पसंद करते हैं वही सब कुछ था। कुछ ज़्यादा ही लवी डबी चीज़ें यहाँ पर रखा हुआ था जो wangji को इरिटेटिंग फील हो रहा था। ये देखकर ही wangji का पूरा शरीर जल रहा था, उसे लग रहा था कि वो जला दे इस कैफे को। wangji ने उस प्राइवेट लाउंज के अंदर एक लेडी को देखा जो एक ओमेगा है, जो बहुत ही वेल ड्रेस थी। उसने भी एक पिंक कलर का ड्रेस पहनी हुई थी। wangji ने गहरा सा शाय किया, वो अंदर चला गया। वो ओमेगा जल्दी से उठकर खड़ी हुई और wangji को बो किया। wangji ने धीरे से अपना सर नोट किया। तभी वो लेडी कहती है, मिस्टर लान, मैं ली शिउन। wangji ने अपना सर नोट किया फिर से और कहा, मुझे पता है मिस ली शिउन, आपसे मिलकर अच्छा लगा। ली शियुन 28 इयर्स ओल्ड थी। wangji ली शियुन की तरफ देखता है और कहता है, तो मिस आप बताइए, आप मुझ में इंटरेस्टेड कैसे हुए? ली शियुन कहती है, मिस्टर लान, मैं, मैं क्या पूरे चाइना, पूरे वर्ल्ड के ओमेगास आपको एडमायर करते हैं, मैं भी उनमें से ही एक हूँ। तभी उस प्राइवेट लाउंज का दरवाज़ा जो था ना, उसमें नॉक हुआ। तभी ली शियुन कहती है, कम इन। वो दरवाज़ा ओपन हो गया था और अंदर बहुत सारा खाना लेकर कोई आया था। wangji ने ज़्यादा ध्यान नहीं दिया। शियुन जल्दी से उठती है और wangji के करीब जाके बैठती है और wangji को वो टी सर्व करने लगती है। wangji कहता है, आपको ये करने की ज़रूरत नहीं है, मैं खुद कर लूँगा। ली शियुन कहती है, अह, मिस लैन, आप मेरे लिए यहाँ पर आए हो, मैं इतना तो कर सकती हूँ आपके लिए। ये कहते हुए शियुन wangji के करीब और करीब बैठने की कोशिश कर रहा था। wangji को ये बहुत ही अनकंफर्टेबल फील हो रहा था। उसे गुस्सा भी आ रहा था। अगर एक बार गुस्सा आ गया ना तो वो खुद पर बिल्कुल भी कंट्रोल नहीं कर पाएगा, फिर जो होगा देखा जाएगा। wangji यही सब कुछ सोच रहा था। तभी ली शियुन ने wangji का हाथ पकड़ लिया, उसके बाजुओं को पकड़ लिया। wangji ने ली शियुन का हाथ कस के पकड़ा और बोला, मुझे किसी का टच पसंद नहीं। ये कहते हुए wangji ने ली शियुन का हाथ झटक दिया। जो वेटर ली शियुन और wangji का खाना लेकर आया था, जो खाने वाले थे, जो ऑर्डर किया गया था, उसको सर्व कर रहा था। तो जैसे ही wangji ने ली शियुन का हाथ झटक दिया, ली शियुन का हाथ जाके सीधा उस वेटर के हाथों में लगा और एकदम गरम-गरम फूड आके ली शियुन के हाथों में गिर गया। ली शियुन चिल्लाती हुई कहती है, you idiot, तुम्हें दिखाई नहीं दे रहा, तुम मेरे हाथों के ऊपर कैसे खाना डाल सकते हो? ये कहते हुए ली शियुन उठकर खड़ी हो गई। वो वेटर जल्दी से अपना सर झुकाते हुए कहता है, माफ कर दीजिए मैम, लेकिन आपका ही हाथ आगे आ गया। ली शियुन कहती है, तुम तुम्हें इतना ज्यादा बोलते क्यों हो? अपनी औकात भूल गए हो क्या? एक वेटर होके मेरे, मेरे बातों को काट रहे हो, हिम्मत तो देखो।
wangji ने अपना नज़र उठा के उस वेटर की तरफ देखा। wangji शॉक्ड हो गया वहां पर देखकर। wangji के मन में ये ख्याल आया, ये कितने जगह पर काम करता है। तभी ली शुन के चिल्लाने से wangji अपने होश में वापस आया। ली शुन चिल्लाते हुए कहती है, तुम्हारा मैनेजर कहाँ पर है, उससे अभी बुलाओ। अभी के अभी मैं तुम्हें इस नौकरी से अगर नहीं निकाल पाया तो मेरा नाम भी ली शुन नहीं। तुमने मेरे ऊपर बात किया, मेरे मुझ पर इल्ज़ाम लगाया, मैं झूठ बोल रहा हूँ, तुमने मेरे हाथों पर अपना वो गर्म खाना डाल दिया, मुझे कितना पेन हो रहा है तुम्हें पता भी है? आ, नहीं बिल्कुल नहीं, माफ़ कर दीजिए, ये नौकरी मेरे लिए बहुत इंपॉर्टेंट है मैडम, गलती मेरा है, माफ़ कर दीजिए, मैं माफ़ी मांगता हूँ। ये कहते हुए वो जो वेटर है वो अपने घुटनों पर बैठ गया था। wangji को ये देखकर बहुत ही ज़्यादा गुस्सा आया। wangji उठकर खड़ा हुआ। wangji ने कहा, मिस ली आप तो बहुत ही ज़्यादा बदतमीज़ है। ये शुइन अपना आवाज़ नीचे करती हुई कहती है, लान wangji. इसने wangji ने अपना सर उठाया और गुस्से से देखा ली शुन की तरफ और बोला, मिस्टर लान, मेरा नाम लेने का परमिशन मैंने आपको नहीं दिया। अपनी गलतियों को मानना सीखिए। आप जैसे बदतमीज ओमेगा के साथ मैं कभी भी शादी नहीं करना चाहूँगा, मैं रिलेशन में ही नहीं आना चाहूँगा। So get out. ली शुन कहती है, आप ऐसा कैसे कर सकती हो? वो वहां पर खड़ी खड़ी चिल्ला रही थी। wangji पर भी वो अपना गुस्सा निकाल रही थी। वो एक पागल घमंडी अमीर बाप की बिगड़ी हुई बेटी है। wangji ने गहरा सा ब्रीथ लिया क्योंकि ये पागल ओमेगा तो जा ही नहीं रही थी। wangji ने नीचे बैठे हुए उस ओमेगा की तरफ देखा। वो विंग था जो यहाँ पर पार्ट टाइम जॉब करता था। वो बस प्रे किए जा रहा था कि उसका नौकरी ना जाए, उसका जॉब ना जाए, हे भगवान कोई तो बचा ले उसे, कोई तो बचा ले। वही प्रे किए जा रहा था। तभी उसे अपने कलाई पर किसी का हाथ महसूस हुआ। वो wangji का था। wangji ने विंग का कलाई पकड़ा और उसे उठाया। विंग ने अपनी नजरों को उठाकर देखा। वो wangji को पहचानता नहीं था, बिल्कुल भी नहीं, वो नहीं पहचानता है। तो उसने कहा, सर मा, माफ़ कर दीजिए, गलती मेरा है, मैडम का कोई गलती नहीं है, प्लीज़ कंप्लेन मत कीजिएगा। ली शुन ने जैसे ही wangji को विंग का हाथ पकड़ते हुए देखा ना, उसे बहुत ज़्यादा गुस्सा आया। उसने गर्म पानी उठाया और विंग की तरफ फेंका और बोला, तुम ये इतना सडन हुआ। विंग और wangji कुछ समझ ही नहीं पाए। wangji ने बस विंग को अपने सीने से लगा लिया और अपना हाथ आगे बढ़ा दिया। wangji के हाथों में वो गर्म पानी आके लगा था। ली शिउन डर गई थी। उसने कहा, मिस्टर लान आप ये क्या कर रहे हो? wangji को इस सरफिरे ओमेगा पर बहुत ज़्यादा गुस्सा आ रहा था। wangji ने कहा, मिस ली आप यहाँ से जाइए, अभी का अभी निकल जाइए। अगर आप और ज़्यादा सिंक्रिएट यहाँ पर करेंगी तो मुझे नहीं पता कि मैं आपके साथ क्या करूँगा। शायद आपके इस बदतमीजी का अंजाम आपके परिवार को भुगतना पड़े। ली शुन जो पागल लड़की है, पागल ओमेगा, उससे और भी ज़्यादा गुस्सा आ गया। उसके ईगो में हर्ट हो गया, उसका ईगो हर्ट हो गया था। वो कहती है, मिस्टर लान, आप ऐसा कैसे कर सकते हो? मैं खुद आपके अंकल को बताऊंगा कि आपने क्या कुछ किया। फिर देखता हूँ कि किसे किसे नुकसान होता है, मेरे फैमिली को या फिर आपके अंकल आपको ही फटकार लगाते हैं। आप अपने अंकल के सामने क्या जवाब देंगे वो सोच लीजिए। wangji को बहुत गुस्सा आया। उसे ऐसे इंसानों पर बहुत ज़्यादा गुस्सा आता है जो उसे धमकाने की कोशिश करते हैं, जो उसे दबाने की कोशिश करते हैं। wangji ने एक नज़र ली शुन की तरफ देखा। अब तक तो wangji बहुत ही अच्छी तरीके से बात कर रहा था क्योंकि ये एक ओमेगा है और ब्लाइंड डेट पर आए थे वो लोग इसीलिए, लेकिन ये ओमेगा तो उसे कुछ ज़्यादा ही कमज़ोर समझ रहा है। क्या इसने wangji के बारे में जो लोग कहते हैं उन्हें नहीं सुना है या फिर वो सारी बातें ये ओमेगा नज़रअंदाज करती है? wangji ने एक क्रीपी सा स्माइल किया। उसके चेहरे पर एक स्माइल आ गया था जो बहुत ही ज़्यादा खतरनाक वाला था, छोटा सा स्माइल था। wangji ने कहा, मिस ली, आपको मेरे अंकल को कंप्लेन करना है, प्लीज़ कीजिए। मैं आपको कंप्लेन करने के लिए एक और चीज़ दिखाता हूँ जो आप मेरे अंकल को बता सकते हो। ये कहते हुए wangji ने विंग का फेस पकड़ा जो अभी तक wangji के सीने से सटा हुआ था। विंग फ्रीज हो गया था, वो हिलने की भी हिम्मत नहीं कर पा रहा था। यहाँ पर जो कुछ भी हो रहा था वो देखकर उसका पूरा शरीर जम गया था। उसे अपने नौकरी से बहुत ही ज़्यादा प्यार है, वो इस नौकरी को खोना अफोर्ड नहीं कर पाएगा, इसीलिए वो हिलने का भी हिम्मत नहीं कर पा रहा था। तभी wangji ने उसका फेस पकड़ा, अपने दोनों हाथों से उसका फेस पकड़ा और ऊपर उठाया। wangji इस ओमेगा के नज़र में डर और जो नर्वसनेस है वो देख पा रहा था। ये देखते हुए wangji ने इस ओमेगा का लिप्स कैप्चर कर लिया। wangji नहीं पहचानता है इस ओमेगा को। दो बार वो मिले हैं, वो भी ऐसे ऐसे सिचुएशन में। दो ही बार किस हो रहा है। एक बार इस ओमेगा ने wangji को किया, अब wangji इस ओमेगा को कर रहा है। दूसरी तरफ विंग अपने लिप्स पर जो वार्मनेस उसे फील हो रहा था ना, ये कुछ अलग था। उसका पूरा शरीर एकदम कांप उठा था।
उसे कुछ महसूस नहीं हो रहा था, उसका सब कुछ एकदम साइलेंट हो गया था, कुछ भी वो महसूस नहीं कर पा रहा था। उसे बस अपने लिप्स में वो वार्मनेस महसूस हो रहा था और कुछ नहीं। कुछ देर तक तो विंग रिएक्ट ही नहीं कर पाया, लेकिन जब ली शिउन चिल्ला उठी और कहने लगी, मिस्टर लान आप ये क्या कर रहे हो, आप ऐसा कैसे कर सकते हो मिस्टर लान? विंग होश में आ गया। विंग उस अल्फा के हाथों से खुद को छुड़ाने की कोशिश कर रहा था, अपना लिप्स उस अल्फा के लिप्स के ऊपर से हटाने की कोशिश कर रहा था, लेकिन जैसे जैसे विंग स्ट्रगल कर रहा था ना, उस अल्फा का जो ग्रिप है वो और भी ज़्यादा टाइट हो रहा था। लान wangji पहले तो अपने आंखों को खुला रखकर किस कर रहा था, लेकिन धीरे धीरे उसका जो आइस है वो बंद हो गया था। विंग जो अब जोर जोर से इस अल्फा के चेस्ट पर हिट कर रहा था, जो उसे किस कर रहा था, बिना बात के पहली बार मिला है विंग इस अल्फा से। ये ये क्या हो रहा है उसके साथ? नौकरी गई बाहर में, उसका फर्स्ट किस इस अल्फा ने चुरा लिया। विंग को गुस्सा भी आ रहा था। विंग अपने पूरे शरीर का जो शक्ति है ना, पूरे एनर्जी से wangji को धक्का देता है। wangji तब जाके विंग से अलग हुआ था और wangji होश में आया था। उसने अपना होश खो दिया था। ली शुन जो अभी भी चिल्ला रही थी और कह रही थी, मिस्टर लान ये आपने सही नहीं किया, आप ऐसे कैसे कर सकते हो, आप मेरे साथ ब्लाइंड डेट पे आने के बाद एक वेटर को कैसे किस कर सकते हो। इससे आगे ली शुन कुछ कह पाती, एक जोर का चांटा पड़ गया था, जोर का एकदम करक, वो भी wangji के फेस पर, लान wangji के फेस पर किसी ने थप्पड़ मारा था। वो विंग था, लान wangji, जिसे कुछ देर तक अपने कानों में कुछ सुनाई नहीं दिया, एकदम सी करके कुछ आवाज आ रहा था। ली शिउन जो अब तक चिल्ला तो रही थी, लेकिन ये करने का हिम्मत उसमें नहीं था। ली शिउन जो अपने फेस को अपने हाथों से ढकी हुई थी और हैरानी से देख रही थी। wangji ने अपने सामने इस फ्रेजाइल से ओमेगा की तरफ देखा। इसके अंदर ताकत तो है, इस ओमेगा का प्रॉब्लम क्या है? फर्स्ट मीट में कल रात को जब ये मिले थे तब ये ओमेगा अपना सर पटक के मारा था wangji के सर में, अब ये थप्पड़ मार दिया wangji को। wangji हैरान था, वो स्पीचलेस था। तभी विंग कहता है, you idiot, तुम, तुम जैसे अल्फाज, तुम्हें क्या लगता है तुमने क्या किया, तुम्हारा हिम्मत कैसे हुआ? मुझे अब इस नौकरी का कोई डर नहीं है, अगर मुझे इस जॉब से अब निकाल भी दिया जाए तो भी मुझे फर्क नहीं पड़ेगा, लेकिन तुमने हिम्मत कैसे कर लिया, तुमने मेरा फर्स्ट किस कैसे चुरा लिया? ये कहते हुए विंग बहुत ही गुस्से से wangji को देख रहा था। wangji ने अपने मन में कहा, फर्स्ट किस? और यही बात wangji ने विंग के सामने जोर से भी कहा। क्या कहा? फर्स्ट किस?
विंग और भी ज़्यादा गुस्सा हो गया था। उसने कहा, क्या लगता है तुम्हें मैं कैसा ओमेगा हूँ? तुम जैसे अल्फाज और ओमेगास को मैं जानता हूँ। तुम अमीर बाप के बिगड़े हुए अल्फा और ओमेगास हो। तुम्हारे लिए ये किस बिल्कुल भी मैटर नहीं करता है, लेकिन मेरे लिए करता है। ये कहते हुए विंग वहां से अपना पैर पटकते हुए चला गया। wangji जिसने अपना सर ऐसे हिलाया जैसे कि उसे गुस्सा तो बहुत आ रहा है लेकिन निकालने का कोई जगह उसको मिल नहीं रहा है, वो उसी रिएक्शन को लेकर वहां से निकल गया था। ली शून, उससे भी बहुत गुस्सा आ रहा था यहाँ पर जो कुछ भी हुआ है उसे लेकर। तो ली शून सीधा मैनेजर के पास जाती है और उस ओमेगा के खिलाफ कंप्लेन करती है और विंग को तुरंत ही उस जॉब से फायर कर दिया जाता है। विंग को इतना गुस्सा आ रहा था ना, उससे लग रहा था कि किस मनहूस घड़ी में मैं इस ओमेगा और इस अल्फा से मिल बैठा। डेट में जो कुछ भी हुआ है ये खबर सब कुछ अंकल कुरैन के पास पहुंच गया था। प्रेसिडेंट लैंड जो काम में थे, जैसे ही उन्हें ये सब पता चलता है ना, वो हैरान हो गए थे। उनको बिलीव नहीं हो रहा था। उन्होंने ली शून से दोबारा कंफर्म किया कि क्या-क्या हुआ है। ली शून, ली शून जिसने हर एक चीज को डिटेल में बता दिया था कि क्या-क्या हुआ है। जैसे ही लान wangji ऑफिस में वापस आया ना, अंकल ने wangji को दबोच लिया और कहा, किसने तुम्हें थप्पड़ मारा? ऐसा कौन है? इतना हिम्मत किस ओमेगा में है जिसने तुम्हें थप्पड़ मार दिया और तुमने किस भी कर दिया उस ओमेगा को? wangji को बहुत ही फ्रस्ट्रेशन फील हो रहा था, बहुत ही ज़्यादा। वो अभी अभी बस उस कैफे से निकल के ऑफिस आया है, इतने वक्त में, इतने से वक्त में अंकल को पता भी चल गया कि क्या-क्या हुआ है। उसे बहुत ज़्यादा गुस्सा आ रहा था। wangji गुस्से में इसलिए था कि उस ओमेगा ने कहा कि ये उसका फर्स्ट किस है, जबकि ऐसा नहीं है। कल रात को ही उन्होंने किस किया था और वो ओमेगा ही था जिसने wangji को किस किया था। तो वो ओमेगा कैसे कह सकता है कि ये उसका फर्स्ट किस है? wangji ने श्रेयांग को अपने पास बुलाया और बोला, कल रात जिस ओमेगा से वो लोग मिले थे उस ओमेगा के बारे में सब कुछ पता लगाया जाए, सब कुछ, उसका पास्ट, प्रेजेंट, फैमिली, फ्रेंड, सब कुछ। श्रेयांग हैरान हो गया था। उसने कहा, सर लेकिन क्यों? wangji ने श्रेयांग की तरफ एक ग्लेयर दिया। श्रेयांग ने कहा, ठीक है सर, मैं अभी पता करता हूँ। यह कहते हुए श्रेयांग निकल गया था पता करने के लिए। wangji अपने गालों पर हाथ रखते हुए कहता है, वो ओमेगा है तो खूबसूरत, साथ में स्ट्रांग भी है, दिखता कमज़ोर है। दूसरी तरफ विंग बहुत ही ज़्यादा अपसेट था, बहुत ही ज़्यादा। उसे बुरा लग रहा था, उसका जॉब चला गया। वो अपना दुख किसे सुनाए उसे पता नहीं, उसे अपना रेंट भी भरना है, अब वो क्या करेगा? विंग यही सब कुछ सोच रहा था और उस अल्फा को कोस रहा था, उस ओमेगा को भी वो कोस रहा था। तभी विंग का नज़र एक बिजनेस मैगजीन पर जाता है जिसके फ्रंट पेज पर वही अल्फा था।
विंग ने हैरानी से कहा, क्या क्या मतलब इसका? हे एवरीवन, आज का एपिसोड यहीं पर ख़त्म होता है। कैसा लगा है ज़रूर बताना और नेक्स्ट एपिसोड में मिलते हैं। Bye bye.